How to change Netflix device. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है नेटफ्लिक्स के डिवाइसेस को चेंज कैसे कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप दोस्तों नेटफ्लिक्स को जो है दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं और दोस्तों आप एक ही नेटफ्लिक्स को यदि दो डिवाइस या फिर तीन डिवाइस के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको सिर्फ जो है इसके रिगार्डिंग पर कुछ इंस्ट्रक्शन दूंगा, उसको आप फॉलो कीजिएगा तो दोस्तों आपका जो यहाँ पर नेटफ्लिक्स है वो आप दोस्तों दूसरे डिवाइस पर भी यूज़ कर पाओगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर उसके लिए कुछ रूल्स है तो उसको फॉलो आप करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ प्रॉब्लम्स नहीं आएगा, ठीक है, आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको जो है वीडियो को यहाँ पर पूरा देखना होगा, सब कुछ दोस्तों आप अच्छे से जो है यहाँ पर जान लीजिएगा इसके बारे में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप जो है स्विच कीजिएगा अकाउंट को दूसरे डिवाइस पर। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक कीजिए। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो दोस्तों आप जो है उस दूसरे मोबाइल पर, ठीक है, आपका जो भी नेटफ्लिक्स का अकाउंट है उसको आप दूसरे मोबाइल पर डायरेक्टली जाके स्विच कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कैसे स्विच करना है, आपको सिंपली जाके उस दूसरे मोबाइल पर लॉगिन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर सिंपल सा बात है, तो आप दोस्तों उसमें जाइए और लॉगिन कीजिए। लेकिन दोस्तों उस मोबाइल पर आपको जो है दूसरा प्रोफाइल क्रिएट करना होगा। उसके लिए दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड प्रोफाइल का ऑप्शन है, तो ऐड प्रोफाइल पर क्लिक करके दोस्तों आप यहाँ पर सिंपली प्रोफाइल नेम भर सकते हैं। उसके बाद यदि चिल्ड्रंस के लिए तो दोस्तों आप यहाँ पर चिल्ड्रन कर सकते हैं फॉर चिल्ड्रंस, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगा, आपको सिंपली सेव कर देना है, ठीक है। तो बस आपको इतना ही करना है। और दोस्तों साइन इन करने के लिए आपका जो ईमेल है, पासवर्ड है, उसको भरना होगा दूसरे मोबाइल पर जाके, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप जो है अपने नेटफ्लिक्स अकाउंट को दूसरे मोबाइल पर स्विच कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको जो प्रॉब्लम आएगा वो दोस्तों यदि आप जो है यदि दूसरे बहुत सारे मोबाइल्स पर यदि आपने कनेक्ट करता है, ठीक है, यदि आप कनेक्ट करते हैं दूसरे बहुत सारे मोबाइल्स पर नेटफ्लिक्स को, तो दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होगा कि आप जो है एक साथ सभी मोबाइल पर स्ट्रीम नहीं कर सकते, ठीक है। यदि आपका प्लान दोस्तों यहाँ पर बेसिक्स है तो दोस्तों आप सिर्फ दो डिवाइस पर एक साथ स्ट्रीम कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप दोस्तों दो से ज़्यादा आप स्ट्रीम करना चाहते हैं मोबाइल पर तो दोस्तों आप वो नहीं कर पाओगे और दोस्तों आपको कुछ एरर्स वगैरह आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है प्लान यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर स्टैंडर्ड प्लान करके एक तो मिलते हैं, तो यदि आप उस स्टैंडर्ड प्लान को लेते हैं तो दोस्तों आप चार डिवाइस पर स्ट्रीम कर सकते हैं एक साथ, ठीक है। तो ये दोस्तों आप जान लीजिएगा। तो ये, ये सब दोस्तों प्लान को आप जब भी सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तों आप सोच समझ कर सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। यदि आप बहुत सारे डिवाइस पर यूज़ करना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए प्लान आपको अलग से लेना है। यदि आपने लिए तो दोस्तों आप यहाँ पर बेसिक प्लान भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यह इस तरह से दोस्तों आप जो है अपने नेटफ्लिक्स को दूसरे डिवाइस पर यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.